Hello दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल the study power में। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे current affairs जो कि आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो आप लोग वीडियो को एंड तक देखिएगा और एंड में आप क्विज होगा उसे भी अटेम्प्ट कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा, फिर मैं आपको इसके आंसर्स कल बताऊंगी। तो चलिए दोस्तों हम अपना लेक्चर शुरू करते हैं। लेकिन लेक्चर को शुरू करने से पहले एक बार इंडेक्स पे नज़र डाल लेते हैं और देखते हैं कि हमें आज क्या क्या डिस्कस करना है। तो आज हम देखेंगे डेज एंड इवेंट से न्यूज़, फिर हम देखेंगे इंपॉर्टेंट शॉर्ट न्यूज़ेस, फिर हम स्पोर्ट्स की न्यूज़ देखेंगे, फिर हम नेशनल अफेयर्स की न्यूज़ देखेंगे, फिर हम इंटरनेशनल अफेयर्स से न्यूज़ देखेंगे, उसके बाद हम देखेंगे रिपोर्ट एंड इंडेक्सेस से न्यूज़, फिर हम बैंकिंग एंड इकोनॉमी से न्यूज़ देखेंगे, उसके बाद हम साइंस एंड टेक्नोलॉजी की भी न्यूज़ देखेंगे, फिर हम अवार्ड्स एंड ऑनर्स को डिस्कस करेंगे और एंड में होगा आपका क्विज जिसके आंसर्स आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। तो चलिए अब देखते हैं हमारी आज की इंपॉर्टेंट current affairs की न्यूज़ेस। तो आज का लेक्चर शुरू करते हैं डेज एंड इवेंट्स के साथ। तो आज का लेक्चर एक बहुत ही शानदार डे के साथ डिस्कस करते हैं जो कि है नेशनल सिविल सर्विसेज डे। इससे दोस्तों कई बार डायरेक्ट क्वेश्चंस बन जाते हैं, तो इसमें जो जो क्वेश्चन बन सकते हैं, तो पहला क्वेश्चन ये बन सकता है कि नेशनल सिविल सर्विसेज डे कौन सी डेट को सेलिब्रेट किया जाता है, तो ये हर साल अप्रैल इक्कीस को सेलिब्रेट किया जाता है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन बन सकता है वह ये बन सकता है कि ये इक्कीस अप्रैल को ही क्यों सेलिब्रेट किया जाता है। तो दोस्तों ये इक्कीस अप्रैल को इसलिए सेलिब्रेट किया जाता है क्योंकि इस दिन सरदार वल्लभ भाई पटेल ने अब फर्स्ट टाइम एड्रेस किया था batch of probationers All India Administrative Service Training School at Metcalfe House in New Delhi nineteen forty seven में। और जो अगला क्वेश्चन बन सकता है वह ये बन सकता है कि अपनी फेमस स्पीच में कौन से पर्सन ने ब्यूरोक्रेट्स को steel of frame of India कहा था। तो दोस्तों ये सरदार पटेल जो है हमारे, यानी कि वल्लभ भाई पटेल, उनके द्वारा कहा गया था। और जो अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है वह ये बन सकता है कि किसे फादर ऑफ सिविल सर्विसेज कहा जाता है, यानी कि दोस्तों जो इंडिया ने सिविल सर्विसेज का पितामह कहा जाता है वह किसे कहा जाता है, तो वह कहा जाता है चार्ल्स कॉर्नवालिस को। तो दोस्तों ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और कई बार इनमें से एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। तो आप ये सबसे पहले तो याद रखिएगा कि father of civil services Charles Cornwallis को कहा जाता है और जो हमारे सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं इन्होंने ब्यूरोक्रेट्स को स्टील फ्रेम ऑफ इंडिया कहा था। और नेशनल सिविल सर्विसेज डे हमारे देश में जो मनाया जाता है वह अप्रैल इक्कीस को मनाया जाता है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं इंपॉर्टेंट शॉर्ट न्यूज़। तो आज की पहली important short news Saudi Arabia के बारे में है। दोस्तों हमारे देश से हर साल बहुत सारे मुस्लिम जो हैं वह हज यात्रा के लिए जाते हैं जो कि सऊदी अरेबिया में जाते हैं। तो दोस्तों पहले जो इसमें कोटा हुआ करता था वह अब बढ़ा दिया गया है, जो कि पहले सेवेंटी फाइव थाउजेंड हुआ करता था, अब इसे टू लाख तक पहुंचा दिया गया है, जो कि एक बहुत ही अच्छी खबर है, क्योंकि दोस्तों हमारे देश से बहुत से भक्त जाते हैं सऊदी अरेबिया में, जो कि मुस्लिम्स के लिए एक बहुत ही अच्छी जगह और बहुत ही पवित्र जगह होती है, जो कि हज की यात्रा होती है। उनके द्वारा ये कहा जाता है कि अगर अपनी लाइफ में किसी ने एक बार हज की यात्रा कर ली तो समझो उन्हें खुदा ही मिल गया। तो दोस्तों इसे और भी ज़्यादा बढ़ावा देने के लिए कोटा बढ़ा दिया गया है। दोस्तों एक और अच्छी बात इसमें की गई है कि पहले जो वुमेन्स हुआ करती थी मुस्लिम, वह अपने शौहर के बिना इस हज की यात्रा पे नहीं जाया करती थी, लेकिन अब ये भी छूट दे दी गई है। इससे दोस्तों दो हज़ार तीन सौ चालीस जो इंडियन मुस्लिम्स हैं वह दोस्तों वुमेन है, वह दोस्तों अपने शौहर के बिना इस हज की यात्रा में जाएंगी। तो ये भी एक बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है। दोस्तों आप इस मैप में भी देख सकते हैं कि यहाँ से लेके यहाँ तक जाया जाता है हज की यात्रा में, जिसमें दोस्तों कम से कम ग्यारह से साढ़े ग्यारह घंटे तक का टाइम लग जाता है इस हज की यात्रा में जाने में। हमारी अगली शॉर्ट न्यूज़ चाइना के बारे में है, जिसमें दोस्तों seventh China international technology fair start हो गया है, जो कि दोस्तों शंघाई में हुआ है। इसमें दोस्तों जो ये फेयर होता है, इसमें दोस्तों वर्ल्ड लेवल के अलग अलग कंट्री से टेक्नोलॉजीज प्रेजेंट की जाती हैं, यानी कि दोस्तों ये एक इंटरनेशनल लेवल का फेयर है जिसमें अलग अलग देश आके अपनी बेस्ट टेक्नोलॉजीज को प्रेजेंट करते हैं। और ये जो फर्स्ट टाइम मनाया गया था, यानी कि पहली बार जो ये एग्जीबिशन लगी थी ये दो हज़ार तेरह में लगी थी। तो आप इन्हीं सभी पॉइंट्स को अच्छे से याद रखिएगा। अब बात करते हैं तालिबान के बारे में, जो कि दोस्तों अफगानिस्तान का एरिया घेरे हुए हैं। तो दोस्तों रिसेंटली ही अफगानिस्तान की गवर्नमेंट और तालिबानिस जो हैं वे कतर में होने वाली मीटिंग में मिलने वाले थे, लेकिन अब इसे पोस्टपोन कर दिया गया है, क्योंकि जो तालिबान है और जो कतर की जो गवर्नमेंट है, यानी कि दोस्तों जो अफगानिस्तान की जो गवर्नमेंट है और इनकी जो सैनिक है, इनके बीच में नहीं बन रही है। यानी कि तालिबान और जो इनके सैनिक हैं इनके बीच में अभी भी जो मैटर है वह सॉल्व नहीं हो पा रहा है। इसीलिए दोस्तों इन दोनों की मीटिंग फिर से कैंसिल कर दी गई है। रिसेंटली दोस्तों यू एस ने कहा था कि अफगानिस्तान में जो भी इनके ट्रुप्स हैं वह इन्हें वापस मंगवा लेंगे। इसलिए दोस्तों यू एस भी चाहता है कि अपने ट्रुप्स को वापस लाने से पहले अफगानिस्तान में अपनी एक गवर्नमेंट आ जाए, यानी कि एक ऐसी गवर्नमेंट जो जनता के द्वारा चुनी गई हो। इसीलिए दोस्तों रिसेंटली ही बहुत ज़्यादा बातचीत में चल रहा था ये मैटर कि अफगानिस्तान और तालिबान जो है वे मिलकर बातचीत करेंगे और अपना मैटर को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, लेकिन फिर से इसे कैंसिल कर दिया गया है। दोस्तों जो अफगानिस्तान में तालिबान का एरिया है, यानी कि जो तालिबानिस होते हैं, इन्होंने दोस्तों जो गांव का एरिया होता है उसे घेर के रखा है पूरी तरह से। वह दोस्तों छुप के वार करते हैं और जो गांवों के एरिया होते हैं वहाँ पे जाके रहते हैं, इसलिए अभी तक पकड़ में नहीं आ पा रहे हैं। और इन्हें अफगानिस्तान में जो तालिबान है इन्हें पाकिस्तान के द्वारा भी पूरा सपोर्ट किया जाता है, इसलिए ये मैटर बहुत टाइम से चल रहा है। अब यू एस भी इसमें पीछे हट रहा है।
तो अब देखना इंटरेस्टिंग होगा क्या अफगानिस्तान में ये तालिबान जाते हैं या फिर क्या मैटर निकल के आता है। जैसे यू एस ने पहले लीबिया वगैरह को भी छोड़ के चले गए थे और अब वहाँ की कंडीशन तो जानते ही होंगे कि कितनी बेकार है, लेकिन अब देखना होगा कि अफगानिस्तान में क्या होता है। अब हमारी अगली शॉर्ट न्यूज़ है माली के बारे में, जो कि दोस्तों माली के प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने अपनी गवर्नमेंट के साथ रेजिग्नेशन दे दिया है, क्योंकि दोस्तों रिसेंटली ही जो मोप्टी रीजन है वहाँ पे दोस्तों एक मैसेकर हुआ था, जिसमें दोस्तों मार्च तेईस में जो ये मैसेकर हुआ था इसमें एक सौ साठ पीपल की डेथ हो गई थी, यानी कि एक सौ साठ पीपल मर गए थे। इसीलिए दोस्तों इस वायलेंस को हैंडल ना करने की वजह से इनका बहुत ही ज़्यादा क्रिटिसिज्म हो रहा है। इसीलिए जो माली के प्राइम मिनिस्टर हैं ये अपना रेजिग्नेशन दे दिया गया है इनके द्वारा। जो ये हुआ था मैसेकर, ये दोस्तों बॉर्डर पे जो कि बुर्किना फासो का बॉर्डर है उसके पास में हुआ था। दोस्तों दो हज़ार बारह में जो अलकायदा है उन्होंने कंट्री पे कंट्रोल कर दिया था, तभी से दोस्तों यहाँ की हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो रही है और यहाँ पे स्टेबिलिटी भी नहीं आ रही है। अब देखते हैं नेशनल अफेयर्स की न्यूज़। तो नेशनल अफेयर्स की न्यूज़ है हेल्पलाइन नंबर एक सौ बारह के बारे में, जिसमें दोस्तों ये कहा जा रहा है कि हमारे देश के twenty states and union territories far बहुत ही जल्द यानी कि एक सौ बारह जो हेल्पलाइन नंबर है, इमरजेंसी हेल्पलाइन नंबर, इसे ज्वाइन कर रही हैं। जो तो दोस्तों जो कि पुलिस का सौ नंबर और दोस्तों जो फायर का एक सौ एक नंबर और वुमेन्स की सेफ्टी के लिए एक हज़ार नौ ज़ीरो नंबर है। इसी तरह हमारे देश में एक इमरजेंसी हेल्पलाइन नंबर एक सौ बारह भी लॉन्च किया गया है, जो कि दोस्तों जो दो हज़ार बारह में निर्भया केस हुआ था उसी में दोस्तों जो निर्भया फंड था उसी के अंडर इसे इम्प्लीमेंट किया गया था। दोस्तों ऐसा ही एक नंबर नौ सौ ग्यारह है जो कि यूनाइटेड स्टेट का है। तो दोस्तों हमारे देश का आप ये एक सौ बारह नंबर याद रख सकते हैं, जो कि एक अवेयरनेस का पॉइंट भी हो सकता है, जो कि हमारे इमरजेंसी हेल्पलाइन नंबर है। और दोस्तों आप वुमेन्स की सेफ्टी का वन ज़ीरो नाइन ज़ीरो, पुलिस का हंड्रेड और फायर का वन ज़ीरो वन, ये नंबर्स भी आप लोग याद रख सकते हैं। अब देखते हैं स्पोर्ट्स की न्यूज़। अब बात करते हैं हमारे देश के एक बहुत ही शानदार रेसलर जिनका नाम है बजरंग पूनिया। तो दोस्तों जो ये बजरंग पूनिया है इन्होंने दोस्तों फ्री स्टाइल कैटेगरी में नंबर वन पोजीशन हासिल की है मेंस सिक्सटी फाइव किलोग्राम में दोस्तों, जो कि हमारे देश के लिए एक बहुत ही प्राउड मोमेंट है। तो दोस्तों जो ये रैंकिंग रिलीज की गई है ये यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग के द्वारा रैंकिंग पब्लिश की गई है। और दोस्तों जो हमारी ये बजरंग पूनिया है दोस्तों इन्होंने last year Asian Games and Commonwealth Games में गोल्ड मेडल भी जीता और इसी के साथ दोस्तों इन्होंने वर्ल्ड चैंपियनशिप जो लास्ट ईयर हुई थी इसमें सिल्वर भी जीता है। और दोस्तों जो रशिया के अखमेद चाकेव हैं इन्होंने इससे आगे बढ़कर अट्ठावन रन अट्ठावन पॉइंट्स ज़्यादा हासिल किए हैं। और इसी के साथ दोस्तों जो ये अभी करंटली एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप जो कि चाइना में होने वाली है इसके लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। तो आप ये भी पॉइंट याद रख सकते हैं कि एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप जो तेईस अप्रैल को होने वाली है वह चाइना में होने वाली है। और इन्होंने अपना जो लास्ट मेडल जीता था यानी कि दोस्तों इन्होंने जो अपना पिछले मंथ मेडल जीता था वह दोस्तों दान कोलोवो निकोलवा पेट्रो टूर्नामेंट में जीता था, जो कि बुल्गारिया में हुआ था। और इन्होंने अपना जो फर्स्ट मेडल जीता था, यानी कि अपनी फर्स्ट रैंकिंग हासिल की थी वर्ल्ड में, वह दोस्तों नवंबर में की थी लास्ट ईयर। तो आप इन सभी पॉइंट्स को भी याद रख सकते हैं। मेनली आप ये याद रखिएगा कि ये जो रैंकिंग प्रेजेंट की गई है ये यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग के द्वारा की गई है, जिसमें हमारे देश के रेसलर बजरंग पुनिया की फर्स्ट रैंकिंग है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और अपनी अगली न्यूज़ देखते हैं। अब देखते हैं इंटरनेशनल अफेयर्स से न्यूज़। तो जो इंटरनेशनल अफेयर्स की न्यूज़ है वह यह है कि दोस्तों जो जलियांवाला बाग पोएम की खूनी वैसाखी बुक है उसका इंग्लिश ट्रांसलेशन प्रेजेंट किया गया है अबू धाबी यू ए ई में। दोस्तों जो ये खूनी वैसाखी बुक है दोस्तों, जो हमारे थर्टीन अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में जो जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ था उसी के ऊपर बुक लिखी गई थी, जो कि दोस्तों जो ये है नानक सिंह इनके द्वारा सौ साल पहले लिखी गई थी। दोस्तों जलियांवाला बाग उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था और आज हम खड़े हैं दो हज़ार उन्नीस में, तो इसे पूरे सौ ईयर कंप्लीट हो गए हैं। ये भी इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है। तो दोस्तों जो ये सौ ईयर कंप्लीट हो गए हैं, इसी पे दोस्तों हमारे न्यू दिल्ली में अभी थर्टीन अप्रैल को ये बुक लॉन्च की गई, जिसका दोस्तों इंग्लिश ट्रांसलेशन जो किया है तो जो हमारे यू ए ई में एम्बेसडर है जिनका नाम नवदीप सिंह पुरी है, इन्होंने किया है। और दोस्तों ये बुक जो इनके ग्रैंडफादर हैं जिनका नाम नानक सिंह है, इनके द्वारा सौ साल पहले लिखी गई थी जब ये मैसेकर हुआ था। तो दोस्तों आप लोग याद रख सकते हैं कि ये जो बुक है ये जलियांवाला बाग के ऊपर रिलीज्ड है और ये जो प्रेजेंट की गई है यू ए ई में इंग्लिश ट्रांसलेशन में वह नवदीप सिंह पुरी के द्वारा की गई है। और ये बुक लिखी किसने है, इन्हीं के ग्रैंडफादर नानक सिंह ने लिखी है। और दोस्तों जो ये जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ था, ये जो रॉबर्ट एक्ट ब्रिटिशर्स के द्वारा प्रेजेंट किया गया था उसी के जो फेवर में, यानी कि उसी के अपोजिशन में ये जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ था, यानी कि हमारे थाउजेंड लोग इसका विरोध कर रहे थे। तो जो हमारे जनरल डायर थे वहाँ के ब्रिटिशर्स के, उन्होंने न जाने कितने लोगों पर गोलियां बरसाई थी और हमारे देश के हजारों लोग मारे गए थे। तो ये हमारे देश का एक बहुत ही दुखद घटना थी और इसे भी सौ साल भी पूरे हुए हैं। तो आप इस पॉइंट को अच्छे से याद रख सकते हैं और इस बुक का नाम भी अच्छे से याद रखिएगा जो कि खूनी वैसाखी है। अब देखते हैं रिपोर्ट एंड इंडेक्सेस से न्यूज। अब बात की जा रही है वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स के बारे में, जिसमें दोस्तों हमारे देश की जो दो हज़ार अठारह में रैंक थी वह एक सौ अड़तीस थी, लेकिन अब ये दो रैंक गिर के एक सौ चालीस रैंक हो गई है हमारे इंडिया की। और इसमें जो टॉप किया गया है वह नॉर्वे के द्वारा किया गया है। दोस्तों जो हमारे प्रेस होती है, यानी कि जो हमारे रिपोर्टर्स होते हैं, उन्हें डेमोक्रेसी का फोर्थ पिलर कहा जाता है, इसलिए उनकी फ्रीडम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, यानी कि वे बिना किसी जो प्रेशर के हमें सारी न्यूज़ पहुंचा सके, बिना किसी प्रेशर के और एकदम सही न्यूज़। तो दोस्तों इसमें हमारे देश की जो रैंक है वह एक सौ चालीसवीं न्यूज़ है रैंक है। और दोस्तों इसमें जो एक सौ अस्सी कंट्रीज है उसमें से हमारे देश की एक सौ चालीस रैंक है। और इसमें जो सेकंड पोजीशन है वह फिनलैंड की है और थर्ड पोजीशन जो है स्वीडन की है। तो आप लोग फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और इंडिया की पोजीशन जरूर याद रखिएगा। और ये रैंकिंग किसके द्वारा प्रेजेंट की गई है, ये प्रेजेंट की गई है दोस्तों रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स।
ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन सकता है, तो आप इन सभी पॉइंट्स को अच्छे से याद रख सकते हैं। अब देखते हैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी से न्यूज़। तो अब यहाँ पे बात की जा रही है कैंसर के बारे में, यानी कि दोस्तों कैंसर का पहले से ही पता लगाया जा सकता है। तो दोस्तों एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी बेस्ड एक ऐसा सिस्टम बनाया गया है जो कि फोकल नेट है, जिसमें दोस्तों मैग्नेटिक रेसोनेंस इमेजिंग यानी कि एम आर आई स्कैन के द्वारा इस डिसीज का पहले से ही पता लगाया जा सकता है, जो कि पूरी एक्यूरेसी के साथ पता लगाया जाएगा, जो कि कहा गया है लॉस एंजल्स जो कि यू एस में है, यहाँ की यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया के रिसर्चर्स ने ये कहा है और इस फोकल नेट्स को भी डेवलप किया है। और इसमें ये कहा गया है कि जो ये ए आई बेस्ड सिस्टम है इसमें दोस्तों ये टाइम भी सेव करेगा और पोटेंशियल भी प्रोवाइड करेगा और इस डायग्नोसिस को दोस्तों लॉस लेस एक्सपीरियंस रेडियोलॉजिस्ट को गाइड भी करेगा। यानी कि दोस्तों अब जो कैंसर है उसका पहले से अगर पता लगाया जा सकता है तो दोस्तों ये एक अच्छी खबर भी हो सकती है। यहाँ पे आप देख भी सकते हैं कि यहाँ पे जो ये कैंसर हो जाता है यहाँ पे इसको ठीक करने की बात की जा रही है। पहले ये ऐसा होता है लेकिन बाद में ये ऐसा हो जाता है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और आप ये भी देख सकते हैं कि प्रोस्टेट कैंसर दो तरह के होते हैं, एक तो नॉर्मल प्रोस्टेट होता है और जो एक प्रोस्टेट कैंसर होता है तो ये एक ऐसे हो जाता है बाद में। अब बात करते हैं बैंकिंग और इकोनॉमी की न्यूज़ के बारे में। तो यहाँ पे बात की जा रही है एग्जिम बैंक के बारे में, जो कि दोस्तों रवांडा में प्रोजेक्ट्स चलाने वाला है। तो दोस्तों रवांडा में प्रोजेक्ट्स चलाने के लिए एग्जिम बैंक ने दो सौ छियासठ पॉइंट छह zero million U S D dollar का लोन दिया है रवांडा को। तो इसमें जो थ्री सेपरेट प्रोजेक्ट चलाए जाएंगे वो दोस्तों एग्रीकल्चर प्रोजेक्ट चलाया जाएगा, development of special economic zones ये प्रोजेक्ट चलाया जाएगा और दोस्तों रोड प्रोजेक्ट चलाया जाएगा। तो आप पहले तो तीन प्रोजेक्ट याद रखिएगा, एक तो एग्रीकल्चर और एक development of special economic zone और रोड प्रोजेक्ट के लिए। और लोन कितना दिया गया है रवांडा को, ये दो सौ छियासठ पॉइंट छह मिलियन यू एस डॉलर दिया गया है। और इसमें दोस्तों जो बेस बुटारो किदाहो रोड प्रोजेक्ट है इसमें छियासठ पॉइंट छह ज़ीरो मिलियन दिया गया है लोन। आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बेस बुटारो किदाहो रोड प्रोजेक्ट ये कहाँ पे चलाया गया है, तो ये रवांडा में चलाया गया है, जो कि हमारी एग्जिम बैंक के द्वारा चलाया गया है। अब देखते हैं अवार्ड्स एंड ऑनर्स से क्या न्यूज़ निकल के आ रही है। तो जो अवार्ड्स एंड ऑनर्स की न्यूज़ है वह ये है कि दोस्तों दिल्ली के एक पुलिस ऑफिसर को बुक के लिए अवार्ड दिया गया है, जो कि दोस्तों पंडित गोविंद बल्लभ पंत अवार्ड दिया गया है। और इन्होंने जो बुक लिखी है उनका नाम उसका नाम है संविधान काव्या, जो कि दोस्तों संविधान के बारे में लिखी गई है। और इन पुलिस ऑफिसर का नाम है सुनील कुमार गौतम। तो दोस्तों आप लोग याद रख सकते हैं इनका नाम की, जो कि दिल्ली के पुलिस ऑफिसर हैं सुनील कुमार गौतम, इनको पंडित गोविंद बल्लभ पंत अवार्ड दिया गया है अपनी बुक संविधान काव्या के लिए। इसमें दोस्तों इन्होंने जो कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजन है उनको सिंपल पोइटिक फॉर्म में लिखा है। तो आप इन पॉइंट्स को याद रख सकते हैं।
अब मैंने आपको जो कल क्विज दिए थे बीस अप्रैल को, यानी कि एक बार उनके आंसर्स देख लेते हैं। तो दोस्तों एशियन डेवलपमेंट बैंक के द्वारा ये कहा गया कि हमारे देश में दो हज़ार अठारह को थ्री बिलियन का हाईएस्ट लोन लिया गया। और श्रीलंका ने अपनी जो पहली सैटेलाइट लॉन्च की है नासा के द्वारा, तो ये रवाना वन लॉन्च की है। और नेपाल ने भी अपनी फर्स्ट सैटेलाइट यू एस के से लॉन्च की है जिसका नाम है नेपाली सेट वन। और दोस्तों हमारे एम एस धोनी जो है वह I P L में हाईएस्ट कैप्टन बन गए हैं, विन्स जीतने वाले, यानी कि सौ सौ जीत पूरी करने वाले कैप्टन बन गए हैं। और दोस्तों जो ये होम एक्सपो इंडिया दो हज़ार उन्नीस चल रहा है हमारे इंडिया में, जो कि ग्रेटर नोएडा में चला, इसका एट्थ एडिशन था ये। अब एक बार रिवीजन करते हैं और देखते हैं कि हमने आज क्या क्या डिस्कस किया। तो सबसे पहले हमने इंडेक्स देखा, फिर हमने डेज एंड इवेंट से देखा नेशनल सिविल सर्विसेज डे जो कि इक्कीस अप्रैल को सेलिब्रेट किया जाता है। फिर हमने इंपॉर्टेंट शॉर्ट न्यूज़ से सऊदी अरेबिया ने जो हज कोटा बढ़ाया है उसके बारे में जाना। फिर हमने seventh China international technology fair के बारे में जाना। फिर हमने जो तालिबान और अफगानिस्तान की कतर में मीटिंग पोस्टपोन हो गई उसके बारे में जाना। फिर हमने माली के प्राइम मिनिस्टर ने रेजिग्नेशन दे दिया है उसके बारे में जाना। फिर हमने नेशनल अफेयर्स की न्यूज़ देखी जो कि हेल्पलाइन नंबर एक सौ बारह के बारे में जाना। फिर हमने स्पोर्ट्स की न्यूज़ से देखा बजरंग पूनिया ने जो फर्स्ट रैंक हासिल की है उसके बारे में जाना। फिर हमने इंटरनेशनल अफेयर्स की न्यूज़ देखी जो कि जलियांवाला बाग पोएम की जो कि खूनी वैसाखी है, इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन किया गया है यू ए ई में। फिर हमने आगे रिपोर्टेड इंडेक्स से देखा कि जो कि हमारे वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में एक सौ चालीसवीं रैंक रही। उसके बाद हमने साइंस एंड टेक्नोलॉजी से देखा कि कैंसर का पहले ही फोकल नेट के द्वारा पता लगाया जा सकता है। फिर हमने बैंकिंग और इकोनॉमी से देखा कि एग्जिम बैंक ने रवांडा में थ्री प्रोजेक्ट्स स्टार्ट किए हैं। फिर हमने अवार्ड्स एंड ऑनर से देखा जो कि सुनील कुमार गौतम को पंडित गोविंद बल्लभ पंत अवार्ड दिया गया है। फिर हमने देखी कल जो मैंने आपसे क्विज पूछे थे उसके आंसर। अब जो आपको आज आंसर देने हैं क्विज के, एक बार इनके क्वेश्चंस देख लेते हैं। तो दोस्तों आपको ये बताना है कि हमारी कंट्री में father of civil services in India किसे कहा जाता है, उनका नाम बताना है। और दोस्तों जो हमारा हज कोटा इंक्रीज किया गया है तो ये कौन सी कंट्री के द्वारा इंक्रीज किया गया है। और दोस्तों हमारा कौन सा नंबर है जो कि हेल्पलाइन नंबर है, इमरजेंसी हेल्पलाइन नंबर, वह नंबर आपको बताना है। और दोस्तों हमारी कंट्री के कौन से वेस्टर्न ने फर्स्ट रैंकिंग हासिल की है, उनका नाम आपको बताना है। और दोस्तों वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में इंडिया की रैंक क्या है, वो रैंक आपको बतानी है। और दोस्तों जो पंजाबी पोएम जलियांवाला बाग मैसेकर खूनी वैसाखी रिलीज की गई है, यानी कि इसका जो इंग्लिश ट्रांसलेशन रिलीज किया जा रहा है वह कहाँ पे लॉन्च किया जा रहा है, उस सिटी का नाम आपको बताना है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का लेक्चर। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो और आपको लगा हो कि आपके लिए बेनिफिशियल है तो इसे कमेंट करके मुझे क्विज में आंसर जरूर बताएं और मुझे कमेंट बॉक्स में भी बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। और इसे लाइक और शेयर जरूर करें और आप सब्सक्राइब भी जरूर करें हमारे चैनल को डेली वीडियो देखने के लिए। आप हमें फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं और इस वीडियो के PDF टेलीग्राम या डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों इसी तरह आप डेली सेवन ए एम को करेक्ट आ जाया करिए और डेली लेक्चर को अटेंड किया कीजिए। Thank you so much दोस्तों।